नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम एक नोवेल को डिस्कस करने वाले हैं। उस नोवेल का जो नाम है वो है दोस्तों Animal Farm. इस नोवेल को शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको इसके कुछ Key Facts बताना चाहता हूं, जैसे कि इसका कंप्लीट नेम यानी फुल टाइटल जो है इसका वो है Animal Farm a fairy story. दूसरा Key Facts है दोस्तों, इसको किसने लिखा है? George orwell ने दोस्तों लिखा है। तीसरा Key Facts है दोस्तों, ये क्या है? ये एक नोवेला है, मतलब एक नोवेल है दोस्तों, जिसकी हम स्टडी इस वीडियो में करेंगे। ये इसका जोनर क्या है? जोनर जो है दोस्तों इसका एलेगरी है, ये एक पॉलिटिकल सैटायर है। अब ये दोस्तों एलेगरी होता क्या है, एलेगरी क्या होता है, मैंने आपको इसे सेपरेट वीडियो में पढ़ाया हुआ है। अगर मैं आपको एलेगरी की थोड़ी सी छोटी सी डेफिनेशन दूं, एलेगरी एक ऐसी स्टोरी होती है जिसकी सरफेस स्टोरी तो वो होती है जिसे हम पढ़ रहे हैं, जो हमारे सामने स्टोरी है, और उसके एक अंदर स्टोरी भी छिपी होती है, मतलब जो जिस स्टोरी पर वो आधारित है। एक स्टोरी होती है जिसे हम पढ़ रहे हैं और वो स्टोरी भी किसी दूसरी स्टोरी पर आधारित होती है। इस तरह की कहानियों को दोस्तों हम एलेगरी कहते हैं। ये किस पर बेस्ड है, मतलब कि जैसा कि मैंने आपके बताया, एक तो सरफेस स्टोरी होती है, एक अंदर उसके छुपी हुई स्टोरी होती है। तो वो छुपी हुई स्टोरी जो है रशियन रेवोल्यूशन है दोस्तों, जो 1917 में हुआ था। इसके ऊपर ही George orwell ने अपना ये नोवेला लिखा है। और इसे पब्लिश कब कराया गया था दोस्तों? 17 अगस्त 1945 में दोस्तों इसको पब्लिश कराया गया था। Animal Farm जो है वो George orwell के द्वारा लिखा गया दोस्तों फिफ्थ नोवेल है, जिसे George orwell ने दोस्तों 10 चैप्टर में लिखा है। दोस्तों George orwell के द्वारा लिखा गया ये बहुत ही इंटरेस्टिंग नोवेल है। थोड़ा सा जो नोवेल है ये थोड़ा लंबा हो जाएगा, आप वीडियो के अंत तक दोस्तों बने रहें। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया ये नोवेल जो है रशियन रेवोल्यूशन 1917 पर बेस्ड है। तो शुरू करने से पहले इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री को जानना जरूरी होता है। जो दोस्तों फादर ऑफ कम्युनिज्म कहे जाते हैं वो कहे जाते हैं कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स को फादर ऑफ कम्युनिज्म कहा जाता है। इनका जन्म दोस्तों 1818 में हुआ था। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो 1883 में हुई थी। तो दोस्तों ये एक महान विचारक थे। कौन? कार्ल मार्क्स की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों। कार्ल मार्क्स ने एक बुक लिखी थी दोस्तों जिसका नाम था DAS capital. ये एक इन्होंने दोस्तों बुक लिखी थी। इस बुक के अंदर इन्होंने बताया था कि कैसे जो है कैपिटलिस्ट होते हैं वो लोग पूंजीवाद जिन्हें कहा जाता है हिंदी में, वो लोग कैसे थोड़ा सा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और और वर्कर्स की मदद से ज़्यादा से ज़्यादा उससे प्रॉफिट लेते हैं। वर्कर्स जो हैं उन्हें थोड़ा पैसा मिलता है लेकिन वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं। जो वर्कर्स हैं वो दिन पे दिन कैसे होते चले जाते हैं दोस्तों, पतले दुबले होते चले जाते हैं, ना तो उन्हें भरपेट खाना मिलता है और ना ही वो ठीक से सो पाते हैं। और जो कैपिटलिस्ट हैं, जो जिन लोगों ने वो पैसा इन्वेस्ट किया है, वो कैसे होते चले जाते हैं दोस्तों, रिच बनते चले जाते हैं। क्योंकि जो प्रोडक्शन वर्कर्स करते हैं उन सबका जो लाभ होता है, प्रॉफिट होता है, उनको तो कैपिटलिस्ट ही ले जाते हैं। अब इन कार्ल मार्क्स का दोस्तों यही सपना था, यदि इन पूंजीवादियों को, कैपिटलिस्ट जो हैं, इनको हटा दिया जाए तो सारा का सारा पैसा जो है वर्कर्स के बीच, बीच में ही बांट दिया जाएगा, जिससे जो वर्कर्स कैटेगरी के लोग हैं वो अच्छे से खा पी पाएंगे और अच्छे से रह भी पाएंगे। तो ये कार्ल मार्क्स का दोस्तों सपना था जिसे सोशलिज्म के नाम से जाना जाता था। बाद में ये चीज़ें दोस्तों कम्युनिज्म में कैसे बदली, ये हम हिस्ट्री की किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो I hope दोस्तों आपको यहाँ तक की चीज़ें अभी तक समझ में आई होंगी। शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो Animal Farm. शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले Characters को समझना। इस कहानी में आपको ज़्यादातर Characters जो हैं वो एनिमल्स ही मिलेंगे, लेकिन दोस्तों ये सारे के सारे Characters जो रसिया में रेवोल्यूशन हुआ था 1917 में उससे मैच कर रहे होंगे। राइटर नोवेल के अंदर कोई भी ऐसा नोवेल एलिगरी लिखेगा या कोई Fabel लिखेगा, यही उसकी खूबसूरती होती है कि वो उन डायरेक्ट उनका नाम ना लेके किसी जानवर के नाम से वो कहानी को लिखेगा और वो सारे के सारे करेक्टर वही प्रेजेंट करेगा जो एक्चुअली स्टोरी में हैं। ठीक है, तो ऐसे ही सारे करेक्टर जो रशियन रेवोल्यूशन में थे उन Characters का नाम उसने डायरेक्ट नहीं लिया है, वो एनिमल्स के थ्रू समझाते हुए चले गए हैं। दोस्तों इस कहानी में सबसे पहले हमें देखने के लिए मिलेगा मिस्टर जोन्स। मिस्टर जोन्स जो हैं ये एक किसान हैं, मतलब कि पशुपालन ये करते हैं। इनके इनके पास एक farm है दोस्तों जिसका नाम है मैनर farm. इस farm के अंदर ये बहुत सारे जानवर पालते हैं, जैसे कि सुअर, घोड़े, कुत्ते, बिल्ली, चूहे, पक्षियों में जो चिड़िया, ठीक है, कबूतर, मुर्गियां, ऐसी चीज़ें ये बहुत सारी चीज़ें दोस्तों पालते हैं अपने farm के अंदर। दूसरा मेजर करेक्टर है दोस्तों इसका ओल्ड मेजर। ये एक बूढ़ा सुअर है दोस्तों। ये कार्ल मार्क्स के करेक्टर को दोस्तों दर्शाता है। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों स्नोबॉल। स्नोबॉल जो है एक अच्छा पिग है जो मैनर farm के अंदर रहने वाले सभी के सभी जो भी जानवर हैं उनका दोस्तों अच्छा चाहता है। इसके अलावा दोस्तों नेपोलियन, नेपोलियन जो है दोस्तों स्टैलिन का करेक्टर इन्होंने दिखाया है इसमें। नेपोलियन जो है ये एक निर्दयी है जो बहुत ही ज़्यादा आगे चल के इंसानों की तरह बन जाता है, जो जानवरों पर दोस्तों अच्छे अत्याचार करने लग जाता है।
नेक्स्ट है दोस्तों स्क्वेलर नाम का एक और पिग। ये एक अच्छा वक्ता है। वक्ता किसे कहते हैं दोस्तों? ओरेटर को, जो एक अच्छी स्पीच देता है, किसी भी तरह की सिचुएशन को संभाल ले, चाहे वहां पे उसे झूठी बोलना पड़े, लेकिन वो जनता को काबू कर ले कर ले। ऐस, ऐसा ओरेटर है दोस्तों ये स्क्वेलर। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों बॉक्सर। बॉक्सर जो है दोस्तों Animal Farm के अंदर रहने वाला एक घोड़ा है जो बहुत ही परिश्रमी है। इसका साथी है दोस्तों एक बेंजामिन। बेंजामिन जो है दोस्तों ये एक गधा है, ये बॉक्सर का साथी है। इसके अलावा दोस्तों इस इसमें हमें दो घोड़ी देखने के लिए मिलेंगी। पहली घोड़ी जो है मोली है, जो Animal Farm को छोड़ के दोस्तों दूसरे farm में चली जाती है। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो भी एक घोड़ी है, वो उसका नाम है क्लोवर। ये एक घोड़ी है दोस्तों जो सभी के साथ मिलके रहती है और बाद में इसे पता चलता है कि किस तरह से जो पिग्स हैं वो जानवरों का बुरा चाहते हैं। इसके अलावा दोस्तों मिस्टर फेडरिक हमें एक देखने के लिए मिलेगा इसमें करेक्टर, जो पिच farm का मालिक है। पिच farm Animal Farm के बराबर में एक farm है, उसका ये मालिक है। इसके अलावा दोस्तों हमें बहुत से जानवर इसमें देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कुत्ता, बिल्ली, मुर्गी, भेड़, बकरी, चिड़िया, चूहे और बहुत सारे जानवर हमें दोस्तों इसमें देखने के लिए मिलेंगे। I hope दोस्तों सारे के सारे characters आपको समझ में आ गए होंगे। शुरू करते हैं इसकी कहानी को। सबसे पहले दोस्तों मिस्टर जोन्स, जो कि एक किसान है जो पशुपालन करता है। इसके पास एक farm है जिस farm का नाम दोस्तों मैनर farm है। इस farm के अंदर दोस्तों ये सारे पशु हैं, ये इन सारे पशुओं को दोस्तों पालता है। ये एक अत्याचारी इंसान है, पशुओं पर बहुत ज़्यादा दोस्तों निर्दयता से जुर्म करता है। अब ये सारे जो जानवर हैं दोस्तों इससे परेशान हो गए हैं। अब ओल्ड मेजर नाम का एक पिग है दोस्तों, इसका एक सपना है। इस सपने को दोस्तों बयान करने के लिए इन सारे के सारे पशुओं को दोस्तों ये इनविटेशन भेजता है कि हम एक खलियान में इकट्ठे होंगे, उस खलियान में मेरा एक सपना है, मैं उस सपने को आपको बताऊंगा। तो दोस्तों एक दिन मौका मिलता है इन्हें, जिस दिन मिस्टर जोन्स सो रहे होते हैं तो सारे के सारे पशु दोस्तों एक खलियान में इकट्ठे होते हैं। वहां पर सभी लोग जब आ जाते हैं तो, तो ये ओल्ड मेजर जो है दोस्तों अपना सपना बताता है। वो कहता है उन सबको, पहले तो वो जो जानवर हैं साथियों कहकर संबोधित करता है, उन्हें साथियों कहता है। वो कहता है कि हम जो सारे पशु हैं वो एक समान हैं, हम एक दूसरे के दोस्तों साथी हैं, लेकिन हमारा जो दुश्मन है वो कौन है? वो इंसान है हमारा दुश्मन। वो इंसान क्यों है दुश्मन? क्योंकि जो चीज़ हम प्रोडक्शन में देते हैं, जैसे कि दूध हो गया, अंडा हो गया, ऊन हो गया, इंसान उन सारी चीज़ों को मार्केट में बेच देता है और हमें खाने के लिए सिर्फ क्या देता है? इतना सा खाने के लिए देता है जितना कि हम सिर्फ जीवित रह सकें। तो हमारे ऊपर जो कंट्रोल है इंसान का, हमें उससे मुक्त होना है। अब दोस्तों ये कहता है जानवरों से कि अगर हम इन इंसानों के कंट्रोल से मुक्त हो गए तो हम कुछ भी खा सकते हैं, जितना चाहें इतना खा सकते हैं और कहीं भी आ जा सकते हैं। जो सारे जानवर थे दोस्तों ओल्ड मेजर की इस बात के साथ सहमत थे। ऐसा सुनने के बाद दोस्तों ये बहुत खुश हो जाते हैं कि ठीक है, हम इंसानों से मुक्त होने की पूरी कोशिश करेंगे। और ये इसके बाद एक गाना गाते हैं दोस्तों जिसमें एनिमलिज्म की बातें बयान होती हैं। उस गाने को दोस्तों बीस्ट ऑफ इंग्लैंड कहते हैं। अब जैसे ही जानवर उस गाने को गाने लगते हैं तो मिस्टर जोन्स की दोस्तों आंखें खुल जाती हैं। मिस्टर जोन्स अपना हंटर उठाते हैं और इन सारे पशुओं पर टूट पड़ते हैं। मीटिंग ओवर हो जाती है दोस्तों, सारे के सारे पशु मैनर farm के अंदर आ जाते हैं। तीन दिन बाद ही दोस्तों इस ओल्ड जो पिग है इसकी दोस्तों डेथ हो जाती है। लेकिन इसने बाकी सारे जानवरों के अंदर तो एक चिंगारी जगा दी, एक क्रांति जगा दी कि किसी भी तरह से हमें इन इंसानों से दोस्तों मुक्त होना है। उस मुक्त होने के बाद हम अपना जीवन अच्छे से व्यतीत कर पाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही ओल्ड मेजर की डेथ हो जाती है तो ये तीनों जो पिग हैं, स्नोबॉल, नेपोलियन और स्क्वेलर, ये तीनों दोस्तों लीडर बन जाते हैं। हर सप्ताह एक मीटिंग रखी जाती है संडे को, उसमें एनिमलिज्म की विचार जो हैं वो सारे डिस्कस होते हैं। स्नोबॉल जो है दोस्तों वो जानवरों के लिए अच्छा चाहता है, नेपोलियन जो है वो इंसानों की तरह ही निर्दयी है, वो जानवरों पर राज करना चाहता है, और स्क्वेलर जो है दोस्तों ये नेपोलियन का साथ देता है। ये इतना तेज है कि किसी भी गलत बात को अपनी स्पीच से किसी से भी हाँ करवा लेता है। ये बहुत ही अच्छा दोस्तों ओरेटर है। तो दोस्तों एक दिन क्या होता है, मिस्टर जोन्स जो हैं ये नशे में धुत रहते हैं। अब नशे में इतने ज़्यादा धुत रहते हैं ये जानवरों को खाना देना ही भूल जाते हैं। जैसे ही ये अपने farm हाउस में जाते हैं, जानवर वेट करते रहते हैं कि कब मिस्टर जोन्स आएंगे उन्हें खाना देंगे, लेकिन उनकी जो भूख है वो इस कदर बढ़ जाती है, वो अपनी रस्सियां तोड़ देते हैं और ड्रामों में रखा हुआ जो खाना है उसे खाने के लिए टूट पड़ते हैं। अब ये सारी आवाज़ें दोस्तों मिस्टर जोन्स के कानों में पड़ती हैं। मिस्टर जोन्स के कानों में जैसे ही ये आवाज़ें पड़ती हैं वो अपने साथियों को लेकर मैनर farm के अंदर जाते हैं और इन जानवरों पर टूट पड़ते हैं। जानवरों को दोस्तों बहुत मारते हैं वो हंटरों से। अब इन जानवरों की भी तो एक सहन शक्ति है, जब इनकी दोस्तों सहन शक्ति खत्म हो जाती है तो वो मिस्टर जोन्स और उनके साथियों पर दोस्तों बरस पड़ते हैं, वो उन पर टूट पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा उन पर आक्रमण टाइप का कर देते हैं। वो मिस्टर जोन्स और उनके साथियों को दोस्तों दूर तक खदेड़ कर आते हैं। अब ये दोस्तों मैनर farm जो है ये किसका हो गया, ये इन सारे के सारे एनिमल्स का हो गया। ये फ्री हो गए मिस्टर जोन्स से, मतलब कि इंसानों से फ्री हो गए। अब ये इस मैनर farm का नाम बदलकर दोस्तों Animal Farm रख देते हैं। अब इस Animal Farm के दोस्तों इन्होंने सात सिद्धांत बनाए, सात जो है इन्होंने क्या बनाई, आज्ञाएं बनाई, सात नियम बनाए। वो नियम क्या थे, जो भी दो पैरों वाले जीव हैं वह पशुओं के दुश्मन है। अब जैसे ही ये पहला नियम आता है तो मुर्गी जो है वो दोस्तों भड़क जाती हैं कि दो पैर वाले तो हम भी हैं, यानी कि हम तुम्हारे दुश्मन हैं, हम सब साथी हैं। तो स्नोबॉल इस पे कहता है दो पैरों वाले साथी हैं हम, लेकिन इंसान उनमें इंक्लूड नहीं है। तो दूसरा रूल है दोस्तों, जो कुछ भी चार पैरों वाला है या फिर उसके पंख हैं वो सब एक दूसरे के साथी हैं। स्नोबॉल दूसरी ही शर्त में इसको क्लियर कर देता है कि या तो जो चार पैरों वाले हैं या फिर जो दो पैरों वाली चीजें हैं वो चीजें दोस्तों आपस में दोस्त हैं। इंसान के पंख नहीं होते इसलिए उनको हटा दिया गया है। कोई भी जानवर कपड़े नहीं पहनेगा क्योंकि इंसान कपड़े पहनते हैं। कोई भी जानवर दोस्तों बिस्तर पे नहीं सोएगा, उनका ये नियम था। कोई भी जानवर शराब नहीं पिएगा, कोई भी जानवर किसी अन्य जानवर को नहीं मारेगा, सभी जानवर एक समान हैं। तो दोस्तों ये सात सिद्धांत थे जो इस Animal Farm के बनाए गए थे। सभी जानवर दोस्तों खुशी-खुशी आगे बढ़ते हैं और अपने काम करने दोस्तों चले जाते हैं। ये सारे जानवर दोस्तों Animal Farm के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और एक अच्छी फसल उगाने में दोस्तों कामयाब हो जाते हैं। अब जो लीडरशिप संभालते हैं इस Animal Farm की, वो कौन-कौन संभालते हैं दोस्तों? स्नोबॉल, नेपोलियन और स्क्वेलर। ये तो तीनों कौन है दोस्तों? ये पिक्स ही हैं। पिक्स जो हैं ये मैनेजर बन जाते हैं और हर सप्ताह दोस्तों मीटिंग करते हैं कि किस तरह से Animal Farm को और आगे बढ़ाया जाए। अभी तो हम फसल जो है अच्छी पैदा कर रहे हैं, लेकिन किस तरह से हम इसे आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, स्नोबॉल जो है ये बहुत ही अच्छा सोचता है एनिमल्स के बारे में। सबसे पहले ये सोचता है कि हम सारे एनिमल्स को एजुकेट कर दें, इनको शिक्षित कर दें। लेकिन कुछ ही देर बाद दोस्तों ये नेपोलियन जो है स्नोबॉल के इस विचार का विद्रोह करता है। थोड़ी देर में दोस्तों बहस होने लग जाती है, मीटिंग खत्म हो जाती है, सब लोग अपने अपने काम पर वापस चले जाते हैं। जब लोग दोस्तों काम पर वापस चले जाते हैं तो नेपोलियन क्या करता है, दूध और सेब को चुरवा लेता है। ये दूध और सेब कौन खाते हैं दोस्तों? जो पिग्स हैं Animal Farm के, वो खाते हैं। जब ये बात बाकी जानवरों को पता चलती है कि दूध और सेब तो ये पिग्स खा रहे हैं, तो इन्हें बुरा लगता है। ये सोचते हैं कि जो सिद्धांत है एनिमलिज्म का, उसके हिसाब से तो सारे जानवर इक्वल हैं, अब हमें तो दूध और सेब नहीं मिल रहा। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये स्क्वेलर जो है किसी भी बात को बदल सकता है, मैनिपुलेट कर सकता है। वो इन सारे जानवरों को दोस्तों स्पीच देते हुए कहता है कि जो पिग्स हैं उनकी बौद्धिक क्षमता को बनाए रखने के लिए हम दूध और सेब की जो फसल है वो सिर्फ एनिमल्स के लिए रखेंगे। अगर इनकी बौद्धिक क्षमता घट गई हमारे मैनेजमेंट की, तो मिस्टर जोन्स जैसा आदमी कोई आएगा और हम पर फिर से राज करने लगेगा, या फिर मिस्टर जोन्स आएगा हम पर फिर से हावी हो जाएगा। तो दोस्तों सारे जानवर जो स्क्वेलर है इसकी बात को मान लेते हैं और दूध और सेब की फसल जो है वो पिग्स के लिए रख दी जाती है।
अब दोस्तों कुछ समय बाद मिस्टर जोन्स अपने साथियों को लेकर एक बार फिर से Animal Farm पर दोस्तों कब्जा करने के लिए आता है। लेकिन ये जो एनिमल्स हैं ये आक्रमण के लिए दोस्तों बिल्कुल रेडी हैं। जैसे ही दोस्तों ये आक्रमण करने के लिए आता है तो पशुओं की तरफ से, जानवरों की तरफ से जो स्नोबॉल है दोस्तों वो सेना का नेतृत्व करता है, यानी कि जानवरों का जो सेनापति बन जाता है वो स्नोबॉल बन जाता है। बहुत ही दोस्तों भयंकर युद्ध होता है जानवरों और इंसानों के बीच में। इस युद्ध में दोस्तों फाइनली जानवरों को ही विजय मिलती है, वो मिस्टर जोन्स और उनके आदमियों को वहां से भगा देते हैं। लेकिन मिस्टर जोन्स के तो कुछ आदमी दोस्तों घायल हुए ही थे, इसमें मिस्टर जोन्स भी घायल हुए थे, लेकिन कुछ जानवर भी दोस्तों इसमें घायल हुए थे। जो स्नोबॉल था दोस्तों वो मिस्टर जोन्स की बंदूक से घायल हो जाता है, लेकिन बॉक्सर जो था इसका बदला लेते हुए दोस्तों मिस्टर जोन में एक तकड़ी सी लात मारता है और उसे घायल कर देता है। लेकिन दोस्तों इस युद्ध में एक भेड़ अपनी जान से हाथ धो बैठती है, वो जान से मारी जाती है, लेकिन जीत तो होती है दोस्तों जानवरों की ही। जैसे ही दोस्तों जानवरों की जीत हो जाती है तो ये सारे के सारे जानवर जश्न बनाते हैं। इसके बाद दोस्तों जो योद्धा थे जानवरों की तरफ से, अच्छे योद्धा, उन्हें फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास के मेडल दिए जाने होते थे, मतलब गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल जिसे हम कहते हैं। तो जो फर्स्ट क्लास के जो मेडल थे वो दोस्तों स्नोबॉल को मिलता है और बॉक्सर को मिलता है गोल्ड मेडल। और जो भेड़ थी दोस्तों जो मर गई थी उसे क्या मिलता है दोस्तों, सिल्वर मेडल मिलता है। सेकंड क्लास का जो मेडल है वो भेड़ को मिलता है। दोस्तों इस युद्ध को बैटल ऑफ द काउसेड के नाम से जाना जाता है। फिर से दोस्तों सब लोग अपने अपने काम में लग जाते हैं। इस Animal Farm के अंदर दोस्तों मोली नाम की एक घोड़ी है जिसको दोस्तों पड़ोस के farm के लोग आकर्षित कर लेते हैं अपनी तरफ। मोली क्या करती है दोस्तों, Animal Farm को छोड़कर वो पड़ोस के एक farm में चली जाती है। एक दिन Animal Farm के कबूतर दोस्तों आसमान में जब उड़ान भर रहे थे तो वो देखते हैं कि मोली जो है दोस्तों घोड़ा गाड़ी में जोती जा रही है और उसे एक शराब के ठेके के बाहर खड़ा किया हुआ है। लेकिन Animal Farm के जो जानवर हैं उनके साथ तो ऐसा नहीं है। अब वो चली गई दूसरे farm में तो उस पर इंसान जो है वो क्या कर रहे हैं दोस्तों, राज कर रहे हैं, उसको घोड़ा गाड़ी में जोत रहे हैं। लेकिन धीरे धीरे करके दोस्तों Animal Farm के जो जानवर हैं वो मोली को भूलने लगे हैं, क्योंकि मोली अपनी मर्जी से ही दोस्तों इस farm से भागकर गई थी। अब दोस्तों सप्ताह की मीटिंग रखी जाती है। स्नोबॉल सभी के सामने अपना एक योजना बताता है। वो कहता है कि मैंने एक योजना बनाई है, मैं यहाँ पर पवन चक्की लगाना चाहता हूँ। पवन चक्की लगाने से क्या होगा, हमारे जो farm है इसके अंदर बिजली आएगी। बिजली के थ्रू दोस्तों हम जो प्रोडक्शन है, एक हफ्ते का काम जो है वो तीन दिन में ही कर सकते हैं। हमारी फसलें जो है बहुत अच्छी होंगी, हम जानवरों को मेहनत कम करनी पड़ेगी, काम हमें ज़्यादा मिलेगा। तो पवन चक्की लगाने से बहुत ज़्यादा फायदा है। लेकिन दोस्तों कुछ ही देर बाद ये नेपोलियन स्नोबॉल के इस विचार को भी, इस योजना को भी दोस्तों विरोध में बदल देता है। बहुत दोनों के अंदर दोस्तों बहस होने लगती है। इस नेपोलियन ने दोस्तों क्या किया हुआ है, इसने नौ कुत्ते, नौ कुत्ते पाल के रखे हैं दोस्तों। ये कुत्तों को इशारा करता है और स्नोबॉल पर छोड़ देता है। अब ये कुत्ते दोस्तों स्नोबॉल के पीछे भाग, भागने लगते हैं। अब स्नोबॉल जो है farm से निकलकर बहुत दूर झाड़ियों में छिप जाता है। अब ये कुत्ते दोस्तों झाड़ियों में भी स्नोबॉल को भगाते हैं। अब स्नोबॉल जो है वो कहीं पर खो जाता है, उसका कहीं भी पता नहीं चलता। ये नेपोलियन दोस्तों सभी के सामने घोषणा करता है कि भविष्य में के कार्यों की देखभाल जो करेंगे वो पिग्स ही करेंगे। पिग्स की एक कमेटी बना दी जाती है और उस कमेटी का अध्यक्ष दोस्तों ये नेपोलियन खुद को ही घोषित कर लेता है। अब ये मीटिंग जो है हर संडे को जो रखी जाती थी, एनिमलिज्म के जो विचार थे वो डिस्कस होते थे। ये मीटिंग भी वो कहता है कि अब ये मीटिंग हर संडे को नहीं होगी, लेकिन आपको क्या करना है ये सारे आदेश दिए जाएंगे हर संडे को ही। और ये बाकी जानवरों से ये भी कहता है कि स्नोबॉल ने जो पवन चक्की वाला आइडिया था वो मुझसे ही चुराया था, मैं भी यहाँ पर पवन चक्की लगाना चाहता था, लेकिन उसने ये आइडिया चुरा कर वो नंबर बनाना चाहता था आप लोगों के सामने, उसने अपना नाम लेकर डिस्कस किया, इसीलिए मैंने उसे, अ, विद्रोह किया था उसका। लेकिन पवन चक्की तो मैं भी बनाना चाहता हूं, पवन चक्की का काम जल्दी से जल्दी शुरू कर दिया जाए। अब ये नेपोलियन दोस्तों अपनी हर बातों को कुत्तों की मदद से पशुओं से मनवा लेता था, सारे जानवरों से वो हाँ करवा लेता था। तानाशाही दोस्तों इस नेपोलियन की बनने लगी थी, पवन चक्की का काम दोस्तों शुरू होने लगा था। कुछ दिन बाद नेपोलियन जो है वो सारे जानवरों को सूचित करता है कि हम बहुत ही अच्छी जो है फसल वो उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो सारा उत्पादन है वो यूटिलाइज हम नहीं कर पा रहे हैं। तो मैंने क्या डिसाइड किया है, हम एक बराबर वाले farm से, मतलब एक पड़ोस में farm है, उनके साथ दोस्तों व्यापार संबंध बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात दूसरे पशुओं को दोस्तों, दूसरे एनिमल्स को वो अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि वो सारा का सारा प्रोडक्शन अपने ही इस्तेमाल में दोस्तों लेना चाहते हैं। लेकिन यह नेपोलियन ने कहा है इसलिए उन्हें मानना पड़ता है, क्योंकि नेपोलियन के पास तो वही नौ कुत्ते हैं ना जिनकी मदद से वो सारी बातें हाँ करवा लेता है किसी भी जानवर से। इसके बाद दोस्तों नेपोलियन एक और नोटिफिकेशन निकालता है कि आज के बाद जितने भी पिक्स हैं वो मिस्टर जोन्स के farm हाउस में सोएंगे। अब ये तो एनिमलिज्म का एक रूल टूट रहा है कि कोई बिस्तर पर नहीं सोएगा, लेकिन अब ये तानाशाह बन गया है नेपोलियन, ठीक है भाई सो बिस्तर पे पहला रूल जो दोस्तों एनिमलिज्म का यहाँ पर टूट जाता है। पवन चक्की का काम तो चल ही रहा था, उसकी दीवारें आधी आधी खड़ी हो चुकी थी दोस्तों, लेकिन एक रात बहुत तेज तूफान आता है, उस तूफान में उस पवन चक्की की जो दीवारें हैं वो गिर जाती हैं। सारे के सारे जानवर दोस्तों मेहनत से काम कर रहे थे इस पवन चक्की के लिए। सबसे ज्यादा ये बॉक्सर बहुत एक्साइटेड था इस पवन चक्की को बनता हुआ देखने के लिए। सारे सारे जानवर दोस्तों बहुत ही मेहनत से काम कर रहे थे, लेकिन वो जैसे ही पवन चक्की गिर जाती है उसे देखकर बहुत उदास होते हैं। नेपोलियन अगली सुबह आता है और वो कहता है कि इस पवन चक्की को गिराने में दोस्तों स्नोबॉल का हाथ है, जो भी स्नोबॉल को पकड़कर जिंदा लाएगा मैं उसे एक बड़ा इनाम दूंगा। नेपोलियन स्नोबॉल पर दूसरा झूठा इंजाम लगाते हुए कहता है कि मुझे पता है स्नोबॉल डेली यहां पर आता है, वो दूसरे जानवरों को विश्वास दिलाने के लिए किसी एक पिग के पांव के निशान उन्हें दिखा देता है कि ये देखो ये जो निशान है वो स्नोबॉल के पैरों के हैं, वो मुझे पता है पिंचफील्ड जो है हमारे बराबर में उसका एक मालिक है फेडरिक, उसके साथ जाकर दोस्तों ये स्नोबॉल मिल गया है और वो Animal Farm पर फेडरिक का कब्जा करवाना चाहता है। और इससे पहले भी जो स्नोबॉल था वो मिस्टर जोन्स का एजेंट था, लेकिन दोस्तों इस बात को बॉक्सर नहीं मानता। वो कहता है बॉक्सर कि मेरे साथ उसने लड़ाई की थी स्नोबॉल ने मिस्टर जोन्स से। बॉक्सर कहता है कि स्नोबॉल ने तो बैटल ऑफ द काउसेट में अपनी जान तक पे खेल गया था वो हमारे लिए, वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता। लेकिन दोस्तों ये स्क्वेलर फिर से एक स्पीच देता है कि तुम्हें नहीं पता वो सब मिली भगत थी, वो मिस्टर जोन्स के साथ मिला हुआ था, वो कह उसने पहले ही संधि कर ली थी मिस्टर जोन्स से, वो जानवरों की नज़रों में हीरो बनना चाहता था और सारा बेनिफिट वो किसको दिलाना चाहता था, मिस्टर जोन्स को दिलाना चाहता था। अब दोस्तों ये नेपोलियन जो है वो सारे जानवरों को एक आदेश देता है कि आज दोपहर हम एक बड़े से खलियान में मिलेंगे, वहां पर सभी जानवरों को उपस्थित होना है। लेकिन दोस्तों दोपहर होने से पहले ही ये नेपोलियन क्या करता है, कुछ जानवरों पर दबाव बनाता है कि जो मैं वहां पर कहूं वो चीज तुम्हें एक्सेप्ट करनी है। वो क्या चीज है दोस्तों, जब मीटिंग होगी वो पता चलेगा। दोपहर हो जाता है, ये सारे के सारे जानवर दोस्तों एक खलियान में, बड़े से खलियान में आकर मिलते हैं। जैसे ही वहां पर आते हैं नेपोलियन पशुओं से कहता है कि मैं जानता हूं यहां पर हमारे कुछ शत्रु हैं, कुछ स्नोबॉल के एजेंट हैं। मैं उन एजेंटों से कहता हूं कि या तो तुम खुद से बाहर निकल के आ जाओ या फिर मैं तुम्हें बुलाऊंगा। अब दोस्तों कोई बाहर निकल के आता नहीं है क्योंकि इस तरह का कोई इंसान ही नहीं। अब ये क्या करता है दोस्तों नेपोलियन, ये तीन मुर्गियों को बुलाता है। ये कहता है कि ये मुर्गियां जो हैं हमारे लिए शत्रु हैं, विद्रोह कर रही हैं, और तीन भेड़ों को भी दोस्तों वो बुलाता है। उसमें एक हंस भी होता है और कई दूसरे जानवर होते हैं। वो कहता है कि ये सारे के सारे लोग जो हैं मिस्टर जोन्स और स्नोबॉल के साथ मिले हुए हैं, इनको मृत्युदंड दिया जाना चाहिए। तो वो कहता है कि जो ये सारे लोग हैं ये हमारे दुश्मन हैं, तो वो कुत्तों की मदद से दोस्तों उनको मृत्युदंड देता है। अब दोस्तों एक और रूल टूट रहा है एनिमलिज्म का। उसमें क्या था दोस्तों, कोई भी जानवर किसी दूसरे जानवरों को नहीं मारेगा, लेकिन नेपोलियन क्या करता है, इस रूल को बदल कर बदल देता है और कहता है कि कोई भी जानवर दूसरे इंसान को तब तक नहीं मारेगा जब तक उसकी कोई सटीक वजह ना हो।
अब दोस्तों सारे जानवर इसके बाद सन्न रह जाते हैं, भौचक्के रह जाते हैं कि ये क्या हो रहा है, ठीक है। अब सारे के सारे जानवर, ये जितने भी जानवर हैं, जाते हैं एक पहाड़ी के पास और जाकर बैठ जाते हैं। वो सोचते हैं कि मिस्टर जोन्स को हमने क्या इसी दिन के लिए भगाया था कि हम एक दूसरे की हत्या करें, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। अब वो जैसे ही उस पहाड़ी के पास जाते हैं और एक गाना गाने लगते हैं और उस पहाड़ी के पास जाकर वो उस गाने को गाने लगते हैं जो बीस्ट ऑफ इंग्लैंड है। तभी दोस्तों ये स्क्वेलर आता है और उन सारे जानवरों से कहता है कि अब तुम ये गाना नहीं गा सकते, क्योंकि नेपोलियन ने कहा है कि जो भी जानवर इस बीस्ट ऑफ इंग्लैंड गाने को गाएगा उसे अपराध मानकर उसे दंड दिया जाएगा। तभी दोस्तों ये बात सुनकर जो सारे जानवर हैं वो और भी ज्यादा दोस्तों आश्चर्यचकित हो जाते हैं। इसके बाद दोस्तों नेपोलियन जो है पिचफील्ड farm के मालिक फेडरिक के साथ व्यापार के संबंध तो दोस्तों वो बना ही रहा है, ठीक है। अब ये फेडरिक के साथ क्या करता है दोस्तों, ये एक व्यापार करता है उसके साथ और फेडरिक को दोस्तों ये लकड़ियां बेचता है। कौन? नेपोलियन लकड़ियां बेचता है और उसको पैसे देता है। अब ये जो फेडरिक है दोस्तों इस नेपोलियन को दोस्तों नकली नोट देता था। वो नकली नोटों को पहचानने में इस नेपोलियन को दोस्तों तीन दिन लग जाते हैं। अब तीन दिन बाद जब पता चलता है नेपोलियन को कि फेडरिक ने तो हमें नकली नोट दे दिए, तो ये बहुत गुस्सा होता है और फेडरिक को मरवाने की योजना करता है। फेडरिक दोस्तों पहले ही अपने साथियों को लेता है और ये Animal Farm के ऊपर दोस्तों हमला कर देता है। अब इंसानों और जानवरों के बीच में एक और युद्ध होने वाला है, लेकिन Animal Farm के जो सारे के सारे जानवर हैं वो जाकर छुप जाते हैं फेडरिक के डर से, वो क्योंकि नेपोलियन का साथ नहीं देना चाहते। लेकिन ये फेडरिक और उसके साथी आकर एक गलती कर देते हैं, जिसमें जिस पवन चक्की को बनाने के लिए जानवरों ने अपनी पूरी की पूरी जान झोंक रखी है उसको वो क्या करता है, बारूद से उड़वा देता है। अब ये सारे के सारे जानवरों को दोस्तों बहुत गुस्सा आता है और ये सारे छुपे हुए बाहर आ जाते हैं और फेडरिक और उसके साथियों को वहां से भगा देते हैं, मतलब इनको जान बचाकर भागना पड़ जाता है। और इस बैटल को, इस युद्ध को दोस्तों नाम दिया जाता है बैटल ऑफ the wind mill. फिर से दोस्तों सारे के सारे जो जानवर हैं एक बार फिर से पवन चक्की बनाने का काम शुरू होता है। बॉक्सर अपनी पूरी जी जान से मेहनत करने लगता है कि वो पवन चक्की को देख सके। साथ ही बेंजामिन जो है दोस्तों उसकी हेल्प करता है। जब पवन चक्की का काम चलता रहता है तो एक दिन दोस्तों इस बॉक्सर के चोट लग जाती है। बॉक्सर के साथी घोड़े जो हैं उसको घुड़साल में उठाकर ले जाते हैं। अब ये नेपोलियन और उसके जो साथी हैं, दूसरे पिग्स हैं, वो बॉक्सर को देखने के लिए जाते हैं। अब जब वो देखते हैं कि बॉक्सर जो है अब काम करने लायक नहीं रहा है, वो झूठी हमदर्दी दिखाते हैं कि बॉक्सर को हम, हम जो है अस्पताल में भर्ती करवाएंगे, भर्ती करवाने के बाद उसका इलाज होगा। ये स्क्वेलर जो है सारे जानवरों से कहता है कि बॉक्सर को लेने के लिए अस्पताल की गाड़ी आने वाली है, जिसके बाद बॉक्सर का इलाज जो है अस्पताल में किया जाएगा। एक गाड़ी आती है दोस्तों, बॉक्सर को उस गाड़ी में दोस्तों लादा जाता है, चढ़ाया जाता है बॉक्सर को, लेकिन Animal जो है वो ध्यान नहीं देते कि वो गाड़ी के पीछे जो लिखा हुआ है वो तो किसी अस्पताल का साइन नहीं है, जो लिखा हुआ है उससे पता चलता है कि ये गाड़ी जो है कसाई की है किसी की, और बॉक्सर को किसी कसाई को बेचा गया है, ऐसे कसाई को जो मांस खाल हड्डियों का व्यापार करता है। सारे, सारे जानवरों को पता चल गया है कि बॉक्सर अब कभी लौटकर नहीं आएगा क्योंकि उसे किसी कसाई के हाथों बेच दिया गया है। अब तीन दिन बाद दोस्तों ये स्क्वेलर एक मैसेज लेकर आता है कि जो बॉक्सर है उसकी अस्पताल में डेथ हो गई है, लेकिन वो साथ में ये भी कहता है कि कुछ जानवर ये कह रहे थे कि जो गाड़ी थी वो अस्पताल की नहीं थी, किसी कसाई की थी। तो मैं आपको ये बात क्लियर कर देता हूं, वो गाड़ी एक कसाई की ही थी जिसने वो गाड़ी अस्पताल को बेच दी थी। वो गाड़ी अब अस्पताल के लिए काम करती है, लेकिन उस पर जो लिखा हुआ है चीजें वो अभी बदली नहीं गई हैं, वो वही चीजें हैं जो उस कसाई के पास थी, लेकिन वो गाड़ी जो थी वो अस्पताल की ही थी। कुछ दिन गुजरते हैं दोस्तों, अब जो बॉक्सर की हड्डियां थी, खाल थी, उनको बेचने के बाद जो पेमेंट आता है नेपोलियन के पा, पास, उसके बाद उस पेमेंट से दोस्तों ये पीते हैं दारू। और एनिमलिज्म का सिद्धांत दोस्तों टूट जाता है, वो लोग जानवर हैं वो दारू भी पीने लग जाते हैं। अब वो क्या कहता है नेपोलियन इस पे कि जानवर दारू पी सकते हैं लेकिन बहुत ज्यादा दारू नहीं पी सकते, मतलब ज्यादा अति दारू पीने में वो नहीं करेंगे। कुछ दिन बाद दोस्तों इनकी तानाशाही पिग्स की इतनी बढ़ती जाती है, वो अपने आप को बिल्कुल इंसानों की तरह प्रेजेंट करने लगते हैं। वो क्या करते हैं, वो अपने पीछे वाले दो पैरों पर दोस्तों चलने लग जाते हैं। कौन? जो पिग्स हैं वो पीछे वाले दो पैरों पर चलने लग जाते हैं, उनका पहनावा कोट पैंट में आ जाता है। वो इंसानों की तरह दोस्तों पाइप भी पीने लग जाते हैं, पाइप जो सिगार टाइप की चीजें होती हैं। अब वो काम करने वाले सारे पशुओं के चारों तरफ दोस्तों हंटर लेकर घूमने लगते हैं। इसके बाद स्वयं को पशुओं से बिल्कुल अलग कर लेते हैं। अंत में नेपोलियन तथा दूसरे Animal Farm के मालिक बन जाते हैं। एक दिन दोस्तों ये नेपोलियन पास पड़ोस के फार्मों के आधा दर्जन कृषकों को लेकर आता है, किसानों को लेकर आता है Animal Farm का दौरा कराने के लिए। इस दौरे के बाद वह सब मिलकर दोस्तों दावत में शराब पीते हैं। उसमें आधे दर्जन तो दूसरे फार्मों के किसान हैं और आधे दर्जन जो हैं वो पिग्स हैं। पीने की मेज पर वह उन कृषकों से बात करता हुआ कहता है कि अब हम इस Animal Farm के जो मालिक हैं वो पिग्स ही हैं, और मैं आज ये घोषणा भी करता हूं, ये नेपोलियन उसी दिन ये घोषणा भी करता है कि इस Animal Farm का नाम बदलकर हम आज से मैनर farm रख रहे हैं। अब जो दोस्तों ये सारे पशु हैं इनकी बात बाहर खड़े होकर जंगले से सुन रहे होते हैं। तभी दोस्तों ये क्लोवर नाम की जो घोड़ी है ये भी सारी चीजें जंगले से देख रही होती है, लेकिन इसे बड़ा कंफ्यूजन होता है। इसे कंफ्यूजन क्या होता है कि नेपोलियन के साथ जो तकरीबन आधा दर्जन फार्मर हैं, किसान हैं, वो बैठे हुए हैं। अब ये कंफ्यूज्ड ये है देखकर कि जो पिग्स हैं उनमें और इंसानों में कोई फर्क है, लेकिन ये उस फर्क को नहीं जज कर पाती क्योंकि इंसानों की तरह ही दोस्तों पिग भी इसे दिख रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों ये नॉवल खत्म हो जाता है। I hope आपको स्टोरी अच्छे समझ में आई होगी। मिलते हैं एक और नई स्टोरी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।